नमस्कार, जय धन्वंतरी। अभी जो दर्शकों के प्रश्न आ रहे हैं उसमें प्रश्न पूछा है कि गुरुकुल सिस्टम अभी इतनी मजबूत या स्ट्रोंग क्यों नहीं है और क्या कमियां हैं उसमें कि आज आचार्य नहीं है और गुरुकुल बहुत ही कम या तो बिल्कुल नहीं है, तो क्या कारण है? सही प्रश्न पूछा है आपने, जो बार बार ये प्रश्न आ रहा है और कुणाल भाई ने ये प्रश्न पूछा। तो खास ये जान ले पहले कि गुरुकुल के प्रति हमारा दायित्व क्या है, वो लगभग लोग भूल चुके हैं। आज इतनी विपरीत परिस्थिति है कि गुरुकुल के बारे में तो सब लोग बोल रहे हैं। रोज एक पोस्ट आती है, प्राचीन भारत की अठारह विद्या, बीस विद्या, ब्रह्मास्त्र, अग्नि, ओ जल विद्या, जितने नाम आते हैं वहां कहीं से कॉपी करके पेस्ट कर देते हैं, पता नहीं कहाँ पड़ा है, क्या पड़ा है। और गुरुकुल पे इतने सब सिखाया जाता था ओ, लेकिन जब गुरुकुल पे कुछ करने की बात आती है तो पंद्रह हजार लोगों में से सहयोग कितने देते हैं? गिनकर छह लोग। संस्कृति आर्य गुरुकुलम को सहयोग देने वाले गिनकर छह लोग हैं। अंग्रेजों के जमाने में गुरुकुल को सहयोग देने वाले नब्बे परसेंट से ऊपर थे जब गुरुकुल चलते थे या ऐसा। अब छह लोग गिनकर है। पंद्रह हजार तो यूट्यूब से जुड़े हैं, Facebook से अलग, और जो यहाँ पर आकर गए वो सब अलग अलग। दवाई की और और चिकित्सा पद्धति के लाभ लेने वाले, सुवर्ण प्राशन के लाभ लेने वाले, केंद्र चलाने वाले हजारों लोग, उसमें से छह लोग सपोर्ट करते हैं। छह लोग सहयोग के रूप में अभी संस्कृति गुरुकुलम के हैं। तो एक आचार्य को स्टाफ भी तैयार करना है, जमीन भी देखनी है, वो भी खरीदनी है, उसको रख रखाव भी करना है, स्टाफ का भी हैंडलिंग करना है और गुरुकुल चलाने के लिए खर्चा भी निकालना है। बहुत लोग बिल्कुल निशुल्क या बहुत कम शुल्क में यहाँ पढ़ा रहे हैं, लेकिन जिसकी लाखों फीस है वो भी कोई ज़्यादा नहीं देते हैं, लाखों कमाई है वो भी ज़्यादा नहीं देते हैं। तो ऐसी परिस्थिति है आज कि वृक्ष के पर व्याख्यान तो सब लोग दे रहे हैं कि वृक्ष को बचाना चाहिए, वृक्ष ऐसा है, वृक्ष के पर, लेकिन जो पास में पांच पेड़ खड़े हैं उसको पानी कोई नहीं देता है और बाकी वृक्ष की सभी बातें होती है। तो गवर्नमेंट देखे या पब्लिक देखे, अपने जीवन में जो भी वो मौज मजा मनोरंजन करते हैं या मेकोले की शिक्षा ले रहे हैं या और कुछ भी, तो उसमें तो उसको कोई तकलीफ नहीं है। जब आती है गुरुकुल की बात तो सबको तकलीफ की बातें याद आने लगती है कि मेरी तो स्थिति नहीं है, हम कुछ कर कर नहीं पाते हैं, वैसा है वैसा है।
तो ये मुख्य कारण है, लोगों का दायित्व यहाँ बिल्कुल शून्य है। इस परिस्थिति में इसको चलाना है। गवर्नमेंट तो बिल्कुल बाहर है, साधु संत बिल्कुल बाहर है, जिसके पास हजारों एकड़ जमीन है वो बिल्कुल बाहर है। तो किसी की एक दो एकड़ जमीन लेकर उसमें फिर अपना स्ट्रक्चर बनाकर पैसा लगाकर वो भी टेम्पररी सब करके, जब थोड़ा थोड़ा पैसा इकट्ठा होता है तो कहीं झोपड़ी बना दी, कहीं कुछ बना दिया, सब सैलरी दे दी स्टाफ मेंबर्स को, तो इस तरह से गुरुकुल चलता है। अब इस तरह से तो कोई नौका किनारे पर पहुंच नहीं पा पाई है पाती है, वो भी पता है। जो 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 आवश्यक चीज़ें हैं वो वहाँ पर नहीं है, तो क्या कर सकते हैं। लेकिन इतना ज़रूर है कि हमारी शक्ति से हम बहुत ऊपर जाकर प्रयत्न करते हैं। हमारी शक्ति का हम 90% खर्च करते हैं, 90 टू 95, 5% वैयक्तिक नहीं गिनते हैं। जो कपड़े का है वो 5% या 10% जो खर्च होता है वही जो व्यक्तिगत भोजन का है, और कोई परिग्रह और कोई जगह पर इन्वेस्टमेंट नहीं करते सिवाय के गुरुकुल पे। लेकिन पब्लिक में बहुत समर्थ लोग, मेरे से तो हजारों गुना समर्थ लोग भी, मैं मेरी ज्ञान शक्ति के उपरांत, कृति शक्ति के उपरांत धन शक्ति का 90% दे रहा हूं। वो लोग जो जो सुन रहे हैं वो कृति शक्ति, धन शक्ति, कृति शक्ति, ज्ञान शक्ति तो 5% भी नहीं दे रहे हैं, लेकिन धन शक्ति भी 5% नहीं दे रहे हैं, जो कि उसके पास हजारों है। तो इस स्थिति में गुरुकुल को आगे ले जाना ये केवल अभी राम भरोसे की बात है। अभी वो क्या हो सकता है, तो इतना ही अभी निर्णय किया है कि इस समाज को गुरुकुल यदि चाहिए होगा तो वो कुछ ना कुछ भगवान के द्वारा हो जाएगा। बाकी ये समाज यदि नाश ही चाहता है, उसको बिल्डिंग के और स्कूल्स के और भौतिक वस्तुओं के अलावा कहीं पर भी रस रुचि न हो, तो ऐसे समाज में गुरुकुल क्यों बनाया जाए या क्यों आगे भी बढ़ाया जाए, ऐसा भी प्रश्न कभी-कभी हो जाता है। तो लेकिन एक तय किया है कि हमारी शक्ति हम पूरी की पूरी लगा देंगे बिल्कुल निस्वार्थ भाव से, और बाकी को तो प्रश्न तो कृष्ण के सामने भी थे, राम के सामने भी थे, गुरुकुल के भी सामने होंगे, मेरे भी सामने होंगे, उसका कोई उपाय नहीं है। शक्ति लगाए बिना कोई कोई भी पूछे तो इसका तो दायित्व हमारा नहीं होता है कोई किसी भी प्रकार का। तो इसके लिए गुरुकुल की आज ये स्थिति है। एक वृक्ष की जो पानी के बिना स्थिति होती है, वो कोई भी व्यवस्था की धन के बिना स्थिति होती है। चाणक्य ने जो बताया है वो आज अनुभूति कर रहे हैं पूरे भारत में हम गुरुकुल की। और संस्कृति आर्य गुरुकुलम की विशेष बात करें तो हम कुछ सिद्धांतों से जुड़े हैं। इसके लिए भीख नहीं मांग सकते हैं, इसके लिए आपको बता भी नहीं सकते हैं।
इसके लिए बार-बार आपको चंदा का या और कोई अपील करते ऐसा भी नहीं कर सकते हैं, क्योंकि गुरु परंपरा से जुड़े होने के कारण कोई सिद्धांत संस्कृति आर्य गुरुकुलम के बेस में है। तो ये सारी बातें हैं गुरुकुल शिक्षा व्यवस्था की, क्योंकि आचार्य को बंधे हाथों बंधे पाँवों तैरना है, इसका पाँव और हाथ बंधे हुए हैं, तो वो खुले रहे तब तो वो सामने किनारे जा सकते हैं, लेकिन वो बंधे हैं, उसको कमाना भी है, उसको चलाना भी है, उसकी सारी व्यवस्था भी देखनी है और वो करते करते विद्या का संरक्षण करना है। तो ये आप समझ सकते हैं कि कितनी कठिन बात है। तो उसके ऊपर और आगे विचार करेंगे, लेकिन वास्तविकता ये है कि लोगों को अपने दायित्व का बोध नहीं है। वो बोध आए, इसके लिए आप और हम सब लोग समाज में प्रयत्न करें कि लोग अपना दायित्व गुरुकुल के प्रति समझें। नमस्कार, जय धन्वंतरी।